उत्तन पेदेश के मुरदवाद में जरजर दिवार रहागीरों पर गिर गई हास्से में दो बच्चों से ही चाल लोग घायल हो गए पड़ोशियों के मुताविक दिवार कई महीने से जरजर और जुकी हुई थी और मकान में रह रहे किराएदारों और पड़ोशियों ने कई बार मकान मालिक से कहा था कि दिवार ठीक करा दो किसी दिन हास्सा हो सकता है लेकिन मकान मालिक ने इस जरजर दिवार के मरमत नहीं कराई और ये हास्सा हो गया हासे में एक महीला दो बच्चों के साथ जा रही थी और एक अन्य व्यक्ति भी महां से गुजर रहा था कि अचानक दिवार उनके ओपर गिर गई और चारों दब गए पड़ोस के लोगों ने किसी तरह गायलों को निकाला और जिला अस्पताल पहुचाया पूरी घटना पड़ोस में लगे सीसी टीवी कैमने में कैद हो गई घटना मुरदवाद के खटगर थाना इलाके के कोहिनूरती रहे पर उस वक्त हरकम मच गया जब भारती स्टेडबेंग के बरावर वाली कली में एक जड़ज़र मकान की दिवास रख पर गिर गई हाथ से के बाद दिवार के नीचे एक महिला के साथ जा रहे दो मासुम बच्चे और एक व्यक्ती भी दपकर घायल हो गया सूचना पर पहुचे लोगों ने जैसे तेसे घायलों को दिवार के मरलिवे से बाहर निकाला और उने इलाज के लिए पहले नीजी अस्पताल और बाद में हार्ट सेंटर रेफर कर दिया गया इलाके के लोगों का कहना है कि उन्होंने इस जड़जड दिवार के बारे में काफी बार पुलिस और पेशाशन के अधिकारी को सूचित भी किया था लेकिन हर भार खाना पूर्ति करती गई अगर जिम्मेदार पूरी तरह जिम्मेदारी से मकान मालिक पर सकती करते तो वे समय से दिवार सही करा देता और यहास्ता नहीं होता कर दो चाना करें कि अधिवार के मुट मेरे बड़े बाई को अब सामने को बच्चा है चोटा अचा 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 यह जो जिनकी दिवार ती जो मकान मालिक थे उन्चे कुछ सिंपती आपको मेली है कुछ आश्वासन उन्होंने दिया उनका फोन आया था जो भी है उनको उनको से पेदे के लिए तो दादी जो बंदा होस्पिटल में उसके उन बोल रखा जो भी खड़ चुका हो मेरे अज गटना इस तल पर पुलिस वगेर आई थी आज शुब